देश विदेश की तमाम खबरों के साथ एक बार फिर हाजिर हैं अध्यात्मिक साथना का अनूथा केंद्र बनेगा मनसौर का सत्भावना सरोवर मनसौर में अत्याधूनिक भवे अध्यात्मिक राजियोक साथना केंद्र सद्भावना सरोवर का भूमी पूजन नवीन और नवीकर्णिय उर्जा मंत्री हरदीप सिंग डंग, विधाय यश्पाल सिंग सिसोधिया, जिला पंचायत अध्यक्ष प्रियंका गो स्वामी, कलेक देता हूं कि इस उद्देश के लिए जो दीदी अपना पूरा चीवन, अपना त्याग, अपने तबश्या से इस समाज को देना चाहती है और दे रही है, यह हमारा सोबा क्या है? समपुर समाजों के लोग यहां पर देख रहे हैं, यह हिंदू, क्या मुसलमान, क्या जेन, क्या सिख, सब दो बेठे हैं, और जब सब बेठे हैं, तो सभी का योगदान हो जाएगा, तो यह समखल्प और यह सपना बहुत जल्दी पूरा हो जाएगा. लोगों को मेडिटेशन के माध्यम से, उनकी चिंता करते हुए, इस नेगिटिविटी से दूर करते हुए, उनको भगवान से जोडते हुए, सब एस्पेक्स जो हैं, वो आप क्लियर करने में लगे हैं, मैं पूरी संस्था को बहुत-बहुत बढ़ाई और शुप कामना है इस मौके पर आयुजित कारिक्रम में सभी अतीथियों ने अपने-पने विचार रखे, मुखे वक्ताओं ने दिवंगत बीके समीता के साकार हो रहे सपने को याद किया, क्योंकि यह सत्भावना सरोवर उनी के संकल्पो और तपस्या का परिणाम था जिसमें दूसरों को तनाव से मुक्ति दिलाना, दूसरों को खुश रखना, दूसरों की सेवा करना, दूसरों की मदद करना मेरे ख्याल से यह इसका सबसे उजला पक्ष, सबसे खास पक्ष है जिसकी जितनी तारीफ की जाये कम है समारों में सभी का मानना था कि सद्भावना सरोवर आधिहात्मिक सेवाकेंज मंस और वासियों की उन्नती के लिए सहयोगी साबित होगा इस दौरान कलश यात्रा भी निकाली गई जिसमें माताओं बहनों ने उमंग उच्सा से हिस्सा लिया सडक सुरक्षा भ्यान ने बाइक रैली द्वारा हजारों को किया जागरुक यदि हम लोगों को यात्यात नेमों के प्रती जागरुक करते हैं और उनकी जिन्देगी को बचाते हैं तो यही हमारे मानव जीवन की सार्थकता है ये बाद जिला के पूलिस अधिक्षक अमित तुकाराम कामले ने ब्रह्मा कुमारीज द्वारा आयोजित सडक सुरक्षा भ्यान के समापन अफसर पर कही सेवा के इंज़ प्रभारी भी के विद्या समिर अनेक सदास्यों ने अपने अपने विचार रखे अगर आप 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 को जिवार से प्यार रही है जोड़ते हैं और कनेक्षन जब जोड़ लेते हैं तो हमारे अंदर धरियता का गोन इस अभ्यान के अंतरगत संस्था से जुड़े 75 मोटर साइकिल सवार सदस्यों के द्वारा 200 किलो मीटर की यात्रा की गई और 10,000 लोगों को नियमों के बारे में जानकारी देते हुए पर्चे भी भाटे गए अंत में सभी को प्रमान पत्र दे कर सम्मानित किया गया अंतराष्टी खेल दिवस पर चतरपूर सेवाकेंद पर खेलेगा इंडिया तो जीतेगा इंडिया विशे पर कारिक्रम आयुजित किया गया जिसमें जिला की खेल विभूतिया अलंक रिथ हुई इस दोरान बिके रीना ने कहा कि खेलों से प्रेम, एकता, सद भावना, भाईचारे की भावना हमारे अंदर जागरित होती है और यही हमारे मानविय मूले हैं इस मौके पर स्कूल शिक्षव विभाग से जिला खेल अधिकारी श्रीकान दुबे, कबड़ी जिला सची मान सिंग, महराज चत्र साल बुंदेलखन विश्य विद्याले के स्पोर्ट्स ओफिसर डॉक्टर अर्विन महलोनिया समेत अनेक अतीतियों ने कहा कि खेल का मैदा संपून व्यक्तित्व का विकास करता है। अंत में बिके माधूरी ने सभी को राजयों का भ्यास कराया। के सदस से एमेच शा, बिके महेंज समेट कई अधिकारियों ने कारिक्रम की सरहाना की। कारिक्रम ने कहा कि अधिहात्मिक स्वास्थे ही संपून स्वास्थे का आधार है। स्वन्निम भारत के निर्माण में युवाओं का बड़ा योगदान है। इस पर दिल्ली के डिफेंस कॉलॉनी में एक कारिक्रम का आयोजन हुआ। इसमें अलग-अलग शेत्र के 40 से अधिक युवाओं ने भाग लिया। ये प्रोग्रम ऑनलाइन और ओफलाइन दोनों चले। इस कारिक्रम में आल इंडिया में 120 वी रैंक रखने वाली टैनिस खिलाडी साक्षी मिश्रा, न्यूक्लियर मेडिसिन में रिसर्च कर रही एम स्टूडेंट सचिन सैनी के साथ कई और लोग मौजूद रहे। आज की बुलिटिन में बस इतना ही देश-वुदेश के अन्य खबरों के लिए देखते रहे हैं मदुबन न्यूज।